नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका 5G track solution में। और इस क्लास में हम आपके लिए लेके आए हैं ऑडिट ऑफ गवर्नमेंट company अर्थात सरकारी कंपनियों का अंकेक्षण। ये आपके चैप्टर सेवन, इसके पहले हम आपके छह क्लास करा चुके हैं auditing से रिलेटेड, यानी कि अंकेक्षण से रिलेटेड। तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप 5G track solution पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अगर कोई नई वीडियो आती है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो बात करते हैं दोस्तों, सरकारी company होती क्या है। पहले यहीं पे इसकी बात कर लेते हैं कि जो गवर्नमेंट company है वो क्या होती है और उनकी auditing कैसे की जाएगी। ये इस वीडियो में हम इस क्लास में आपके लिए यही बात करेंगे कि आपके जो सरकारी company होती है उनकी auditing कैसे की जाती है, उनके नियम क्या होते हैं, उनके अंकेक्षक की नियुक्ति कैसे की जाती है, ठीक है, उनके अंकेक्षक की नियुक्ति कौन करता है, कैसे करता है, कौन से नियम में है, उसके क्या अधिकार होते हैं, उसके क्या कर्तव्य होते हैं, ठीक है। तो पहले सर सबसे पहले बात करते हैं कि धारा दो, धारा दो और फोर्टी फाइव, ठीक है, company एक्ट में लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट company है ना, उसकी परिभाषा लिखी हुई है। क्या लिखी हुई है कि ऐसी company जिसकी प्रदत्त अंश पूंजी होती है ना, उसके कम से कम इक्यावन परसेंट हिस्सा केंद्र सरकार का या राज्य सरकार का, या तो केवल केंद्र सरकार का या केवल राज्य सरकार का, या आंशिक रूप से केंद्र सरकार का या आंशिक रूप से राज्य सरकार के पास हो। तो ये तीन, तीन परिभाषा है कि कम से कम इक्यावन परसेंट का हिस्सा होना चाहिए अंश प्रदत्त अंश पूंजी में, ठीक है। तो वही क्या रहेगी आपके गवर्नमेंट company. और जो सरकारी company है ना, उसकी सहायक company भी सरकारी company होगी। क्यों? चाहे वो प्रत्यक्ष रूप से हो चाहे अप्रत्यक्ष रूप से हो, किसी भी तरीके से हो, वो भी क्या कहलाएगी उसके लिए गवर्नमेंट company, ठीक है। तो नेक्स्ट आगे बात करते हैं हम। अगर आपने अभी तक 5G track solution को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों Telegram Channel का लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाके ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे रोज daily current affairs की वीडियो डाली जाती है और रोज daily current affairs भी डाली जाती है। पिछले सालों के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के लिए आप 5G track solution को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट बात करते हैं कि हमारे यहाँ पर आपको 5G track solution पर क्या-क्या उपलब्ध हो जाएगा। junior accountant के official papers, CET UG के official paper, twelfth level CET के official paper, Rajasthan high court LDC के ऑफिशियल पेपर, रीट के ऑफिशियल पेपर, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर के ऑफिशियल पेपर, लैब असिस्टेंट के ऑफिशियल पेपर, महिला सुपरवाइजर के ऑफिशियल पेपर, इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के, फॉरेस्ट गार्ड के, इन सभी के ऑफिशियल पेपर आपको विद डिटेल्ड डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ मिल जाएंगे। ठीक है, किसके साथ मिलेंगे? विद डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ। तो नेक्स्ट बात करते हैं और क्या मिलेगा आपको study material. G F and A R की रूल्स के ट्रिक, आर एस आर रूल्स के ट्रिक, जो कि junior accountant एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और 500 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके आर एस आर के और 500 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके जी एफ एंड ए आर के, तो ये भी आपको मिल जाएंगे। दोस्तों अगर आप 5G take solution पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बात करते हैं हम पहले क्वेश्चन की। आगे बढ़ने से पहले हम सबसे पहले बात कर रहे हैं पहला क्वेश्चन जो कि आपके गवर्नमेंट company है, गवर्नमेंट company है, उनकी auditing से रिलेटेड है, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों जो एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन है वो ज़्यादातर रिपीट मारते हैं हर एग्जाम में, तो आपके आने वाली एग्जाम जूनियर अकाउंट के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट, फर्स्ट आपके भारतीय नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को रिपोर्ट प्राप्त करने के कितने दिनों के अंदर पूरक लेखा परीक्षण करने और सरकारी company के ऑडिट की ऑडिट रिपोर्ट पर टिप्पणियां पूरक देने का अधिकार होगा। तो किस कितने दिन का होगा बताइए फटाफट, कितने दिन का होगा? जो आपके सीएजी होता है भारतीय, ये आपके भारतीय नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, इसको शॉर्ट में बोलते हैं सीएजी। सीएजी को रिपोर्ट प्राप्त करने के लिए कितने दिनों के अंदर पूरक लेखा परीक्षण करने के लिए सरकारी company की ऑडिट की ऑडिट रिपोर्ट कम से कम पूरक उत्तर देना होगा। तो पूरक लेखा परीक्षण करने के पहले उसके लिए आपके होगा 60 दिन। कितना होगा? 60 दिन। क्या हो जाएगा आपका आंसर? क्या हो जाएगा? 60 दिन। ठीक है, क्या हो जाएगा? 60 दिन। और ये किस में लिखा हुआ है आपके 143(6 में। किस में लिखा हुआ है? 143(6 में क्या लिखा हुआ है कि जो सप्लीमेंट्री ऑडिट है ना उसके करने के लिए कैसे करेगा, जब सीएजी है, सीएजी को जो ऑडिट रिपोर्ट है वो मिल जाएगी। ठीक है, अब उसको 60 दिनों के भीतर भीतर अगर लगता है ना कि खातों में कोई गड़बड़ी हुई है या कोई हेराफेरी हुई है, तो वह किसी भी व्यक्ति को अधिकृत करके पूरक या अर्थात सप्लीमेंट्री ऑडिट करवा सकता है। ठीक है, किसमें लिखा हुआ है? 143(6 में, धारा नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं 2, सरकारी company के मामले में company अधिनियम 2013 की धारा एक सौ उनतालीस की उपधारा 5 और उपधारा 7, एक सौ उनतालीस की उपधारा 5 और उपधारा 7, 5 और 7 में किसके द्वारा लेखा परीक्षक नियुक्त किया जाएगा? तो बताइए किसके द्वारा किया जाएगा आपके, फटाफट बताइए किसके द्वारा किया जाएगा? सीएजी के द्वारा। किसके द्वारा किया जाएगा? सीएजी के द्वारा। तो क्या हो जाएगा आपके भारतीय नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। क्या हो जाएगा? भारतीय नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। ठीक है, क्या कैसे कैसे करेगा ये? 180 दिनों के भीतर। कितने दिनों के भीतर करेगा? 180 दिनों के भीतर। क्या नियम है भाई, इसका नियम पता है क्या आपको? फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताइए कि 180 दिनों के भीतर एक सौ उनतालीस जो धारा है आपके एक सौ उनतालीस की उपधारा पाँच, इसका नियम है कि जो प्रथम अंकेक्षक होता है ना, उसके अलावा कोई दूसरा अंकेक्षक होता है ना, उसकी नियुक्ति प्रत्येक वित्तीय वर्ष प्रारंभ होने के 180 दिन के भीतर नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के द्वारा नियुक्ति साधारण सभा के निष्कर्ष तक नियुक्ति की जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी company के अंकेक्षक की नियुक्ति अथवा पुनर्नियुक्ति की जाती है तो किसके आधार पर की जाती है? आपके सीएजी के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? सीएजी के द्वारा। तो क्या हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन, क्या हो जाएगा? बी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सीएजी द्वारा आपके सरकारी company का जो ऑडिटर होता है उसकी नियुक्ति और पुनर्नियुक्ति की जाती है। आरएसपी 2003 में आया क्वेश्चन है, Very important है। नेक्स्ट, एक सरकारी company वह है जिसमें क्या होता है? एक सरकारी company को होगी जिसमें इक्यावन परसेंट क्षमता अंश सरकार के स्वामित्व में हो। क्या हो जाएगा आपके ऑप्शन है सी करेक्ट हो जाएगा। न्यूनतम इक्यावन परसेंट क्षमता अंश सरकार के स्वामित्व में होना चाहिए। ठीक है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सरकारी सरकारी की दशा में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अर्थात सीएजी को किस प्रकार का अंकेक्षण करने का अधिकार है? तो बताइए किस प्रकार का अंकेक्षण करने का अधिकार है, फटाफट बताइए। पूरक अंकेक्षण का कि, किस, कौन सा है? पूरक अंकेक्षण, क्या कहेंगे इसको? वन फोर थ्री सिक्स, क्या कहेंगे? वन फोर थ्री सिक्स, क्या कहेंगे? धारा नंबर कौन सी है? एक सौ तियालीस छह में। अभी बताया मैंने आपको सप्लीमेंट्री ऑडिट कहते हैं। ठीक है, साठ दिनों के भीतर नई रिपोर्ट के लिए किसी को भी ऑथोराइज कर सकता है। ठीक है, सीएजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, company अधिनियम, क्या company अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन, क्या बात कर रहे हैं हम? company अधिनियम है उन्नीस सौ छप्पन की धारा छह सौ उन्नीस दो के अनुसार सरकारी company में अंकेक्षक की नियुक्ति की जाती है। किसमें की जाती है? company अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा छह सौ उन्नीस दो के अनुसार सरकारी company में जो अंकेक्षक है आपके उसकी नियुक्ति की जाती है, तो किसके द्वारा की जाती है? सीएजी के द्वारा। किसके द्वारा की जाती है? सीएजी के द्वारा। तो क्या हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये थोड़ा सा नोट लिखा है, वर्तमान में company अधिनियम 2013 की धारा एक सौ उनतालीस ने धारा छह सौ उन्नीस दो का स्थान ले लिया है। तो पहले एक सौ उनतालीस थी जो धारा आपके एक सौ उनतालीस पाँच, उसका नया नाम क्या दे दिया? छह सौ पहले छह सौ उन्नीस दो थी, उसका नया नाम दे दिया एक सौ उनतालीस की उपधारा पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरक अंकेक्षक, पूरक अंकेक्षक सप्लीमेंट्री ऑडिट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जो सप्लीमेंट्री ऑडिट है उसको अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उसको Very important question है, निपुणता में औचित्य अंकेक्षण। क्या? निपुणता में औचित्य अंकेक्षण Very important question है, इसको याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोस्तों अभी तक आपने अगर 5G track solution को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी जो एग्जाम से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनके official paper with detail solution के साथ प्रोवाइड कराए जाते हैं। तो पेड अप कैपिटल में भागीदारी है, तो सरकारी company है उसकी प्रदत्त पूंजी में भागीदारी कितनी होती है? तो मैंने बताया आपको मिनिमम कितनी होती है, इक्यावन परसेंट। कितनी होती है आपके मिनिमम कितनी होती है? इक्यावन परसेंट। किस किस की होती है? केंद्र सरकार की, राज्य सरकार की, अंशतः केंद्र सरकार और अंशतः राज्य सरकार। क्या हो जाएगा आपके उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि सरकारी company में यदि सरकारी company में प्रथम अंकेक्षक की नियुक्ति उचित समय में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा संचालक मंडल बीओडी द्वारा न किए जाने पर किसके द्वारा की जाती है? जब जो आपके सरकारी company में प्रथम अंकेक्षक होता है उसकी नियुक्ति उचित समय में सीएजी नहीं करेगा ना, तो कितने दिन में करना चाहिए प्रथम की? साठ दिन में। अगर सीएजी नहीं करा साठ दिन में तो फिर तीस दिन, तीस दिन के अंदर बीओडी करेगा। बीओडी तीस दिन के दिन असफल हो जाता है तो फिर आपके साठ दिनों के अंदर शेयर होल्डर है वो असाधारण सभा ईजीएम की मीटिंग बुला के जब करेंगे, ठीक है। तो कौन करेंगे आपके बोर्ड द्वारा, सीएजी द्वारा नहीं किए जाने पर और आपके बोर्ड द्वारा बीओडी द्वारा भी नहीं किए जाने पर कौन करेगा आपके शेयर होल्डर। कौन करेंगे? सदस्य। कौन करेंगे? सदस्यों द्वारा किया जाए, शेयर होल्डर के द्वारा साठ दिन के भीतर भीतर करनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, company अधिनियम 2013 की किस धारा में पूरक अंकेक्षण यानी सप्लीमेंट्री ऑडिट की बात होती है? तो मैंने अभी आपको बताया था एक सौ तिरालीस छह में होती है। किसमें होती है? एक सौ तिरालीस छह में किसकी बात होती है? आपके पूरक अंकेक्षण यानी कि सप्लीमेंट्री ऑडिट की बात होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी company के प्रथम अंकेक्षक की नियुक्ति नियंत्रक व महालेखा परीक्षक के सीएजी के द्वारा पंजीयन के कितने दिनों के भीतर किए जाने का प्रावधान है? बताइए फटाफट। सरकारी company के प्रथम अंकेक्षक की नियुक्ति किसकी? सरकारी company है उसके प्रथम अंकेक्षक की नियुक्ति आपके नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के द्वारा रजिस्टर होने के बाद कितने दिनों के भीतर किया जाना है? तो ये सीएजी की बात हो रही है तो साठ दिन में करवानी पड़ेगी। क्या हो जाएगा? Option number D. Next, Bharat सरकारी विभागों के अंकेक्षण के लिए क्या बात कर रही है? जो सरकारी विभाग है उनके अंकेक्षण के लिए संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति द्वारा सीएजी की नियुक्ति की जाती है? तो फटाफट बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। सरकारी विभागों के अंकेक्षण के लिए संविधान के किस अनुच्छेद में भारत के राष्ट्रपति द्वारा सीएजी की नियुक्ति की जाती है? तो किस सीएजी की नियुक्ति किसमें की जाती है? आपके अनुच्छेद नंबर 148 में। किसमें की जाती है? अनुच्छेद नंबर 148 में, ठीक है, 148 के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सरकारी company, क्या निम्नलिखित में से सरकारी company के अंकेक्षक, क्या बात हो रही है? निम्नलिखित में से सरकारी company के अंकेक्षक का वैधानिक अधिकार है, तो उसका वैधानिक अधिकार कौन सा है इनमें से आपको बताना है।
सूचना एवं स्पष्टीकरण मांगने का अधिकार सही है। company के पुस्तकों एवं प्रपत्रों एवं प्रमाणकों का प्राप्त करने का अधिकार सही है। company की शाखा के संबंध में अधिकार सही है। उपयोग सभी, क्या हो जाएगा आपके? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सरकारी अंकेक्षण से क्या तात्पर्य है? मतलब कि जो सरकारी अंकेक्षण है उससे आप क्या समझते हैं, बताइए फटाफट। सरकारी विभागों के खातों का अंकेक्षण करना, ठीक है, क्या सरकारी विभागों के जो खाते हैं उनका अंकेक्षण करना क्या कहलाएगा आपके? सरकारी अंकेक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी company का अंकेक्षण, सरकारी company है उसका अंकेक्षक यानी कि ऑडिटर होता है, वह अपनी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करता है? तो वो किसको करता है आपके? सीएजी को। किसको करता है? सीएजी यानी कि नियंत्रण एवं महालेखा, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को करता है। तो क्या हो जाएगा आपके? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब बस आपके लिए ये नेक्स्ट टेस्ट आएगा जो कि आपके आने वाली एग्जाम्स के लिए प्रैक्टिस का काम करेगा एक तरह से कि आपने कितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करी है। तो ये अब मैंने आपको पंद्रह क्वेश्चन बता दिए, इनसे संबंधित इंपॉर्टेंट रूल बता दिए। अब आपके पच्चीस क्वेश्चन का आपके ये रहेगा टेस्ट। आपको फटाफट अपने दिमाग से आंसर देना है कि आपने कितना पढ़ा, ठीक है। तो इसमें सारे क्वेश्चनों में आपकी सारी थ्योरी कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। जो भी सरकारी company के auditing से रिलेटेड जो भी थ्योरी है वो सारी कवर हो जाएगी। तो क्वेश्चन है आपके किसी सरकारी company के लेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? दोस्तों पहले आपको अगर कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लाइक भेजो और आपको किस तरह की वीडियो चाहिए ये भी भेजो, और आप कमेंट बॉक्स में ऐसा लिखो कि हाँ हमको लगे कि हमको मटेरियल और बनाना चाहिए अच्छा, और वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, और 5G track solution पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों बताइए कि किसी सरकारी company है उसका लेखा परीक्षक है मतलब ऑडिटर है, उसकी नियुक्ति कौन करता है? तो मैंने आपको बताया कौन करता है, सीएजी। कौन करता है आपके? सीएजी। तो क्या बोलेंगे? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। कौन करते हैं आपके? नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ठीक है। किसमें लिखा हुआ है? नियुक्ति एक सौ उनतालीस में, धारा एक सौ उनतालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सरकारी अंकेक्षण से तात्पर्य है, बताइए फटाफट सरकारी अंकेक्षक से क्या तात्पर्य है? अभी ये आया है वो क्वेश्चन, अभी अभी आया था, उसमें सरकारी विभाग के खातों का अंकेक्षण करना ही क्या कहलाएगा आपके? सरकारी विभागों के खातों का अंकेक्षण ही सरकारी अंकेक्षण कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, सरकारी कंपनियों से, सरकारी कंपनियों से आज से ऐसी company से जिसकी क्या होनी चाहिए, क्या होना चाहिए भाई? इक्यावन प्रतिशत प्रदत्त पूंजी केंद्र और राज्य सरकार के पास पृथक पृथक या संयुक्त रूप से हो। तो क्या हो जाएगी आपके ऑप्शन हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा?
इक्यावन प्रतिशत इक्यावन प्रतिशत प्रदत्त पूंजी केंद्र सरकार या राज्य सरकार दोनों के पास पृथक पृथक या संयुक्त रूप से हो तो क्या हो जाएगा आपके डी नंबर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इक्यावन परसेंट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर है क्वेश्चन नंबर फोर। दोस्तों अभी तक अगर आपने 5G track solution को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। company अधिनियम की किस धारा में सरकारी company के अंकेक्षक की नियुक्ति से संबंधित प्रावधानों का वर्णन है? तो अंकेक्षक से नियुक्ति से आपको धारा एक सौ उनतालीस बताई थी मैंने, ठीक है। आपके होता है एक सौ उनतालीस, एक होता है एक सौ चालीस, एक होता है एक सौ इकतालीस, एक होता है एक सौ बयालीस और एक होता है एक सौ तियालीस। अब एक सौ उनतालीस में होता है आपके ज्वाइनिंग से संबंधित, ठीक है, किससे? नियुक्ति। एक सौ चालीस में आपके रिमूवल यानी हटाने से संबंधित। एक सौ इकतालीस में होता है आपके क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन, ठीक है। और एक सौ बयालीस में होता है आपके रिम्यूनरेशन यानी कि पारिश्रमिक, और एक सौ तियालीस में होता है आपके पावर एंड ड्यूटीज, ठीक है, धाराओं का बताया मैंने ये। तो 140 में क्या हो जाएगा आपके रिमूवल। नेक्स्ट क्वेश्चन, और भारतीय संविधान में सीएजी किससे संबंधित है? अनुच्छेद नंबर 148। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सरकारी company का अंकेक्षक अधिकतम कितनी कंपनियों को कर सकता है अंकेक्षण? 20 कंपनियों का। मैक्सिमम कितनी कंपनियों का करेगा? 20 कंपनियों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी कंपनियों के निपुणता में औचित्य अंकेक्षण यानी कि पूरक अंकेक्षण के अंतर्गत क्या आता है? जो सरकारी company है उनका निपुणता में औचित्य अंकेक्षण करना यानी कि सप्लीमेंट्री ऑडिट करना किसके अंतर्गत आता है? तो यह आता है आपके वित्तीय औचित्य के मान्य सिद्धांतों के पालन की जांच होती है। किसकी बात होती है? वित्तीय औचित्य के मान्य सिद्धांतों के जो नियम उनके फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, इसकी जांच होती है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? B option correct. Next question पर चलते हैं। ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन, फटाफट आंसर कमेंट बॉक्स में आंसर छाप दीजिए। सरकारी कंपनियों के अंकेक्षक का दायित्व हो सकता है। दोस्तों वीडियो हमारी सुबह सात बजे लाइव आती है, उसको आप देख सकते हैं। सरकारी कंपनियों के अंकेक्षक का दायित्व हो सकता है, तो ये दीवानी भी हो सकता है, सापराध, दोनों तरीके के आपके सरकारी कंपनियों के अंकेक्षक के दायित्व दो तरीके के होते हैं, एक तो दीवानी दायित्व और एक सापराध दायित्व, ठीक है, मतलब कि सिविल और क्रिमिनल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आठवां आठवां है आपके सामने स्क्रीन पर, सरकारी अंकेक्षण से क्या आशय है? तो अभी आपको बताया मैंने, सरकारी विभागों के खातों की अंकेक्षण करना। तो क्या हो जाएगा? केंद्र राज्य सरकार के कार्यों की जांच, सही है, राज्य सरकार के कार्यों की जांच, केंद्र व राज्य सरकार के विभागों तथा सरकार के संचालित अन्य संस्थानों के हिसाब किताब की जांच, तो क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। सरकार तो भाई राज्य सरकार भी सरकारी होती है, केंद्र सरकार भी सरकार होती है, तो सरकारी अंकेक्षण यानी कि सरकार के सभी कार्यों की जांच।
नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा स्क्रीन पे, फटाफट आंसर कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए। सरकारी company है, जो आपके सरकारी company है उसके अंकेक्षक का पारिश्रमिक यानी कि रिम्यूनरेशन निर्धारित किया जाता है, तो उसका रिम्यूनरेशन आपके निर्धारित कौन करता है? तो यह आपके साधारण सभा करती है, यह संचालक मंडल भी करता है। अगर संचालक मंडल उसकी नियुक्ति कर रहा है तो संचालक मंडल ही उसका पारिश्रमिक निर्धारित करेगा और साधारण सभा तो नॉर्मली साधारण सभा करती है वैसे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर सरकारी company की परिभाषा दी गई है company अधिनियम 2013 की कौन सी? तो ये धारा 245 में अभी मैंने आपको शुरू शुरू में बताया, धारा 245 में क्या दी गई है आपके, धारा 245 में क्या दी गई है? सरकारी company की परिभाषा दी गई है, ठीक है, company एक्ट 2013 में। और धारा 215 में और धारा 248 में, धारा 228 में क्या दी गई है? इन तीनों के ऑप्शन आपको कमेंट बॉक्स में फटाफट छापने हैं कि धारा 245 और धारा 215 और धारा 248 इनमें कौन कौन सी दी गई है। आपको इनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में फटाफट छापने हैं। कौन छापेगा देखते हैं। <clears throat> तो छापते जाइए फटाफट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं अगर, तो ये होगा आपके सामने सरकारी अंकेक्षक रिपोर्ट देता है। तो सरकारी जो अंकेक्षक होता है आपके ऑडिटर, वह रिपोर्ट किसको देता है? बताइए कमेंट बॉक्स में फटाफट, किसको देता है बताइए कमेंट बॉक्स में। तो वह देता है आपके सरकारी अंकेक्षक किसको देता है रिपोर्ट आपके, बताइए कमेंट बॉक्स में फटाफट किसको देता है? सीएजी को देता है ना, हाँ किसको देता है? सीएजी को। क्या हो जाएगा कमेंट बॉक्स में सीएजी को। अब आपको मैंने क्वेश्चन पूछा था अभी आपको कि धारा 215 कौन सी धारा 215, 215 और 248 और 228। तो बताइए 215 किसको देती है, 248 किसको देती है और 228। अब मैं आपको बता देता हूं कि 228 है ये आपके लागत लेखाकार को देती है। किसको देती है? कॉस्ट accountant होता है ना, लागत accountant, उसको देती है ये, ठीक है, 228। और आपके 215 किसको देती है फटाफट बताइए, 248 किसको देती है? कमेंट बॉक्स में अभी तक जवाब नहीं आया, फटाफट बताइए किसको देती है 248। और आपके 215 किसको देती है, ये भी आप फटाफट कमेंट बॉक्स में जवाब दे दीजिए, 248 किसको देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बता दिया मैंने ग्यारहवा और बारहवा, सीएजी की नियुक्ति की जाती है। तो सीएजी की नियुक्ति कौन करते हैं? आपके राष्ट्रपति साहब। कौन करते हैं? राष्ट्रपति साहब। तो क्या हो जाएगा आपके बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा B option correct. Next question, CAG त्याग पत्र किसको देता है? जो computer comptroller and auditor general CAG को बोलते हैं, यानी कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है, वो आपके त्याग पत्र भी राष्ट्रपति को देता है और नियुक्ति भी राष्ट्रपति करते हैं उनकी। नेक्स्ट क्वेश्चन, Very important question, CAG का कार्यकाल क्या होगा? यानी कि कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है वो भारत के, उनका कार्यकाल क्या होगा? छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो। क्या होगा? छह वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु जो पहले हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी कंपनियों में पूरक अंकेक्षण, सरकारी कंपनियों में पूरक अंकेक्षण का आदेश दिया जा सकता है। तो सरकारी जो कंपनियां हैं उनमें सप्लीमेंट्री ऑडिट ऑडिट करवाने का आदेश कौन देगा? आपके सीएजी देगा। किसके अकॉर्डिंग? 143 6 धारा के अकॉर्डिंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा स्क्रीन पर, पूरक अंकेक्षक को क्या, पूरक अंकेक्षक की बात हो रही है यहाँ आपके सामने, को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है निपुणतात्मक औचित्य अंकेक्षण। क्या कहते हैं? निपुण निपुणात्मक औचित्य अंकेक्षण भी कहा जाता है सप्लीमेंट्री ऑडिट को। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी company जिसके पास है, क्या होता है? सरकारी company जिसके पास क्या होता है? इक्यावन परसेंट सी जी यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, इक्यावन प्रतिशत अंश आपके स्टेट गवर्नमेंट के पास, इक्यावन परसेंट अंश सीजी या एसजी के पास, तो उपरोक्त सभी। तो क्या हो जाएगा आपके डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी company के अंकेक्षक की पुनर्नियुक्ति की जाती है। जो सरकारी company है, सेंट्रल गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट है, उसकी company है, उसकी अंकेक्षक की पुनर्नियुक्ति कौन करता है आपके? वो भी सीएजी करते हैं। कौन करते हैं? CAG, controller and auditor general. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी company के अंकेक्षक की योग्यता क्या होती है? बताइए, सरकारी company का जो अंकेक्षक है वो एक सीए होना चाहिए। क्या होना चाहिए? सीए। सीए मतलब चार्टेड accountant, जो कि चार्टेड accountant एक्ट उन्नीस सौ उनचास में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूरक अंकेक्षक की योग्यता क्या है? जो आपके सप्लीमेंट्री ऑडिट करवाएंगे सीएजी साहब, तो उसकी योग्यता क्या होती है? कोई किसी को भी निर्धारित कर सकता है, उसकी कोई योग्यता नहीं है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी company के अंकेक्षक के कर्तव्य किस धारा में है? तो सरकारी company का जो ऑडिटर है उसके कर्तव्य किस धारा में आते हैं? धारा 143 में। पावर एंड ड्यूटीज क्या आती है? पावर एंड ड्यूटीज यानी कि आपके जो शक्ति और कार्य, कार्य कर्तव्य और दायित्व दोनों आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके औचित्य अंकेक्षण में अंकेक्षक कार्य करता है। जो औचित्य अंकेक्षण होता है उसमें ऑडिटर क्या कार्य करता है? तो बताइए क्या कार्य करता है? वित्तीय यो, वित्तीय योजनाओं में की पर्याप्तता देखना। क्या करता है? वित्तीय योजनाओं की पर्याप्त पर्याप्तता है उसको देखने में। अगर मैं इसको इंग्लिश में बोलूं तो आपके क्या कहलाएगा ये आपके to see the adequacy of financial plans. क्या?
To see the adequacy of financial plans. तो क्या हो जाएगा आपके इसमें C option correct. Next question आपके सामने स्क्रीन पर है सी ए एम जी यानी कि सी ए जी एक्ट उन्नीस सौ इकहत्तर है, उसमें सी ए जी का कार्यकाल कितने साल का होता है? तो उस एक्ट में कार्यकाल छः वर्ष या पैंसठ साल की उम्र जो साल पहले हो, तो क्या हो जाएगा आपके सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सरकारी company है उसकी ऑडिट रिपोर्ट वैधानिक अंकेक्षक जमा करवाता है। तो एक सरकारी company है उसकी ऑडिट रिपोर्ट वैधानिक जो अंकेक्षक है वो जमा करवाता है, किसको करवाता है? सीएजी को करवाता है। अब सीएजी साहब आपके अगर सेंटर में भेजेंगे तो दोनों सदनों में पेश करेंगे, दोनों सदनों में पेश करेंगे तो उसे प्रेसिडेंट के सामने जाएगी, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट को भेजेंगे तो आपके विधानसभा में जाएगी, विधानसभा में जाएगी तो वो आपके राज्यपाल के पास जाएगी, ठीक है। और अगर यूटी में भेजेंगे तो आपके यूटी की जो असेंबली है उसमें भेजेंगे, और अगर यूटी असेंबली में जाएगी तो आपके जो प्रशासक होता है यूटी का प्रशासक गवर्नमेंट चलाता है वहाँ पे, तो उसके हाथों में जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सरकारी अंकेक्षण के बारे में कौन सा कथन सत्य है? जो सरकारी अंकेक्षण है उसके बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। सरकारी अंकेक्षण लेखा व अंकेक्षण विभाग द्वारा किया जाता है, सही है। सरकारी खाते से भुगतान करने के पूर्व राजकीय अधिकारी बिलों का प्रारंभिक परीक्षण कर लेता है, ये सही है। सरकारी कार्यालय में व्यय करने वाला विभाग आपूर्तिकर्ता से प्राप्त माल की या मात्रा या गुण का सत्यापन अंकेक्षण के कार्य के भाग के रूप में संपादित करता है, यह भी सही है। तो क्या हो जाएगा आपके उपरोक्त सभी, यानी कि डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यह आपके सामने उन्नीस क्वेश्चन वो और पच्चीस क्वेश्चन ये कंप्लीट क्वेश्चन हो गए दोस्तों। अगर वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, क्लास आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। और 5G टेक सोल्यूशन पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो आएगी आपकी कल सात बजे, ठीक है, सुबह सात बजे। धन्यवाद।